दोस्तों icici bank जो कि इंडिया का लीडिंग प्राइवेट सेक्टर बैंक है, आपने अक्सर ऑनलाइन शॉपिंग के टाइम, चाहे आप अमेज़न से शॉपिंग कर रहे हो, चाहे आप फ्लिपकार्ट से शॉपिंग कर रहे हो, या फिर आप कभी जोमेटो से ऑर्डर या फिर स्विगी से कभी भी मान लीजिए कहीं पे भी ऑनलाइन कोई भी पेमेंट करनी हो, आपने अक्सर उनके डिस्क्रिप्शन में देखा होगा कि टेन परसेंट ऑफ अगर आपके पास credit card है icici bank का, ट्वेंटी परसेंट ऑफ अगर आपके पास icici bank का credit card है। ऐसे में हमें लगता है कि आईसीआईसीआई का credit card हमें कैसे बनवाना चाहिए। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे icici bank का एक ऐसा credit card जिसकी ना तो कोई joining fees है, ना ही कोई annual fees है, यानी किसी भी तरह की कोई भी फीस इस credit card की icici bank चार्ज नहीं करता, यानी ये लाइफ टाइम जीरो, यानी लाइफ टाइम कोई भी आपसे फीस icici bank इस credit card के लिए चार्ज नहीं करेगा, lifetime free credit card. अब इस वीडियो में हम icici bank के ICICI platinum credit card के क्या-क्या features हैं, क्या इस credit card के एडवांटेजेस हैं और कौन-कौन से hidden charges ICICI bank हमसे चार्ज करता है, ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे। और अगर आप इस credit card के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई करने का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया है। जैसे ही उस लिंक पर आप क्लिक करोगे आप icici bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर एंटर हो जाओगे और इजीली वहां पर कुछ डिटेल्स एंटर करके आप अपने credit card के लिए अप्लाई कर सकते हो। बट मैं आपसे यहां पर पहले यह रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसके features, एडवांटेजेस और hidden charges को जरूर देखो, ताकि ये आप खुद डिसाइड कर सको कि क्या ये credit card आपके लिए बेनिफिशियल है या नहीं है। बाकी अप्लाई कैसे करना है, पॉइंट टू पॉइंट सारी डिटेल्स मैं खुद फिल करके वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा कि पूरा इजीली आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आप घर बैठे बैठे पांच मिनट में ही icici bank के इस lifetime free credit card के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब इस वीडियो को स्टार्ट करें, सबसे पहले इसके benefits की बात करें तो ICICI bank पे बैक पॉइंट्स पे काम करता है। यहां पे ये बोलते हैं कि अगर मान लीजिए आप कोई भी ऑनलाइन रिटेल शॉपिंग करते हो, यानी कहीं पे भी जाके किसी भी प्रकार की कोई भी शॉपिंग करते हो, चाहे ऑनलाइन चाहे ऑफलाइन, तो इस केस में आपको अगर मान लीजिए आप सौ रुपए की शॉपिंग करते हो तो आपको सौ रुपए की शॉपिंग करने पर दो पे बैक पॉइंट्स icici bank आपको देगा। अब इस केस में आपके मन में सवाल आएगा कि एक पे बैक पॉइंट की वैल्यू क्या है। इस केस में एक पे बैक पॉइंट की वैल्यू है 0.25 पैसा, यानी अगर आप सौ रुपए की शॉपिंग करते हो तो इस केस में 50 पैसा आपको कैशबैक मिलेगा। अब इस केस में icici bank ये बोलता है कि आपको कैशबैक कुछ केसेस में नहीं मिलेगा। जैसे मान लीजिए अगर आप किसी पेट्रोल पंप पे अगर आप अपना कार्ड स्वाइप करते हो तो इस केस में आपको कैशबैक नहीं मिलेगा। इस केस में आपको ICICI bank fuel surcharge waiver देता है वन परसेंट। अब ये फ्यूल सरचार्ज वेवर क्या होता है इसे हम एक बार आगे डिस्कस करेंगे। एक बार पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं। यहां पे icici bank ये बोलता है कि ठीक है, जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया कि अगर मान लीजिए हम कोई भी रिटेल शॉपिंग करेंगे तो उस केस में हमें icici bank दो पे बैक पॉइंट्स देगा। लेकिन यहां पे icici bank सिंपली ये बोलता है कि अगर मान लीजिए आप कोई भी इंश्योरेंस का प्रोडक्ट परचेज करते हो या फिर कोई यूटिलिटी बिल पे करते हो, जैसे मान लीजिए अपना वाटर बिल, इलेक्ट्रिसिटी बिल, कुछ ऐसी पेमेंट्स करते हो, तो इस केस में आपको सौ रुपए की पेमेंट करने पर दो पे बैक पॉइंट्स नहीं मिलेंगे। इस केस में आपको सौ रुपए की पेमेंट करने पर सिर्फ एक ही पे बैक पॉइंट मिलेगा। तो इन चीजों को आपको ध्यान रखना है। बाकी हम आगे बढ़ते हैं तो फ्यूल सरचार्ज वेवर आपको मिलता है हिंदुस्तान पेट्रोलियम के पेट्रोल पंप्स पर। अब इस केस में icici bank ये बोलता है कि आपकी पेमेंट चार हजार रुपए से कम होनी चाहिए, यानी ऐसा नहीं आपने चार हजार रुपए से ज्यादा का पेट्रोल डलवा लिया, चार हजार रुपए से कम अमाउंट का ही पेट्रोल डलवाना है, तभी आपको वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलेगा। अब ये फ्यूल सरचार्ज वेवर क्या होता है? देखो नॉर्मली क्या होता है, मान लीजिए आपके पास credit card है किसी दूसरे बैंक का और ये बैंक आपको फ्यूल सरचार्ज वेवर नहीं देता। आपने इस credit card को यूज किया, यानी आप किसी पेट्रोल पंप पर गए, आपने सौ रुपए का पेट्रोल डलवाया और इस कार्ड को यूज किया जो आपको फ्यूल सरचार्ज वेवर नहीं देता। इस केस में वो पेट्रोल पंप वाला आपसे सौ रुपए नहीं लेगा, इस केस में आपके credit card से डिडक्ट होंगे एक सौ एक रुपए। लेकिन अगर मान लीजिए मैं ऐसे बैंकों की बात करूं जो फ्यूल सरचार्ज वेवर देते हैं, जैसे कि icici bank का ये प्लेटिनियम credit card, ये आपको वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर दे रहा है। तो इस केस में अगर आप सौ रुपए का पेट्रोल डलवा रहे हो तो आपके एक सौ एक रुपए डिडक्ट नहीं होंगे, आपके सौ रुपए ही डिडक्ट होंगे। इसे हम बोलते हैं फ्यूल सरचार्ज वेवर। इन सब के अलावा icici bank का प्लेटिनियम credit card आपको पंद्रह परसेंट ऑफ भी देता है डाइनिंग बेनिफिट्स, यानी अगर मान लीजिए जो भी icici bank के टाई अप है जिन भी रेस्टोरेंट्स के साथ, अगर आप उन रेस्टोरेंट्स में विजिट करते हो तो उस केस में आपको डाइनिंग बेनिफिट्स मिलते हैं पंद्रह परसेंट के, यानी जो भी आपका बिल आएगा उसमें से पंद्रह परसेंट ऑफ हो जाएंगे अगर आप उन रेस्टोरेंट्स को विजिट करते हो जिनका टाई अप icici bank के साथ है। अब ये रेस्टोरेंट्स कैसे पता चलेंगे? आपको सिंपली icici bank की वेबसाइट पर विजिट करना है, वहां पे आपको इजीली मिल जाएगा कि किन किन रेस्टोरेंट्स के साथ icici bank का टाई अप है। आप वहां पर विजिट करोगे, आप अपने credit card से बिल की पेमेंट करोगे तो आपको पंद्रह परसेंट का सीधा सीधा कैशबैक मिल जाएगा। अब इस केस में कुछ बातों का ध्यान आपको यह भी रखना है कि आपको कभी भी अपने credit card से एटीएम विजिट करके कैश विड्रॉ नहीं करना, चाहे वो icici bank का एटीएम हो या फिर किसी भी दूसरे बैंक का एटीएम हो, हर बैंक एटीएम कैश विड्रॉल पर हैवी पेनल्टी इंपोज करता है। अब जैसे कि अगर मैं icici bank की बात करूं तो icici bank सिंपली ये बोलता है कि अगर आपने icici bank के credit card से एटीएम विजिट करके कैश विड्रॉ किया तो जितना भी आप कैश विड्रॉ करोगे उसका साढ़े तीन परसेंट मैं फीस इंपोज करूंगा। अब यहां पे मिनिमम फीस भी icici bank ये बोलता है कि मान लीजिए आपको लगा कि हजार रुपए ही विड्रॉ कर रहे हैं, हजार का साढ़े तीन परसेंट आप काट लो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे में icici bank ये बोलता है कि मिनिमम तो पांच सौ रुपए मैं चार्ज करूंगा ही करूंगा, यानी अगर मान लो आप छोटी अमाउंट निकालते हो तो उस केस में भी आपको कम से कम तो पांच सौ रुपए देने ही पड़ेंगे एज अ फीस। तो यहां पे मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि बहुत ज्यादा जरूरत ना हो तो कभी भी credit card से आप एटीएम विजिट करके कैश विड्रॉ ना करें। इन सब के अलावा अब हम कुछ फीस को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे काफी बार क्या होता है कि मान लीजिए आप टाइम पर icici bank के बिल नहीं भर पाते, जैसे मान लीजिए आपने कोई पेमेंट की, आपको मान लो क्रेडिट लिमिट मिली है पचास हजार रुपए की, आपने पचास हजार रुपए यूज कर लिए। अब इस केस में मान लो आप पचास हजार रुपए टाइमली पे नहीं कर पाते हो, ठीक है, तो इस केस में icici bank आपके ऊपर साढ़े तीन परसेंट पर मंथ के हिसाब से इंटरेस्ट चार्ज करेगा और साथ में आपके ऊपर लेट पेमेंट फीस की पेनल्टी भी लगाएगा। अब पहली बात तो मान लो आपने पचास हजार रुपए यूज किए, उसमें से मान लो आपने दस हजार रुपए बैंक को पे कर दिए, यानी अब आपने चालीस हजार रुपए जो आपको पे करने चाहिए थे वो आपने पे नहीं की। अब इस चालीस हजार रुपए के ऊपर एक तो लेट पेमेंट फीस की पेनल्टी लगेगी और इस चालीस हजार रुपए के ऊपर इंटरेस्ट भी बैंक आपसे लेगा। यानी यही बैंक की मेन कमाई है कि हाई इंटरेस्ट चार्ज करता है और लेट पेमेंट फीस भी बहुत ज्यादा होती है। ये हम डिस्कस करेंगे कि कितनी लेट पेमेंट फीस लगती है, लेकिन इंटरेस्ट क्लियरली यहां पे आपके ऊपर साढ़े तीन परसेंट का ICICI bank इंपोज करेगा। तो यहां पे आपको बस इन्हीं चीजों का ध्यान रखना है कि अगर आप credit card ले रहे हो तो यहां पे बिल्कुल बहुत ज्यादा बेनिफिट्स हैं, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको credit card मिल रहा है, ना कोई ज्वाइनिंग फीस है, ना ही कोई Annual Fees है। यानी बहुत ही शानदार credit card है, कोई भी आपको फीस नहीं पे करनी, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको credit card बैंक दे देगा। बस आपको इन चीजों का ध्यान रखना है कि अगर मान लो आप दस हजार रुपए यूज कर रहे हो ना, तो दस हजार रुपए जिस दिन आपको पे करने हैं उससे दो दिन पहले ही पे कर दो। यानी आप कभी भी कुछ ऐसा मत करो कि आपके बिल पेंडिंग रह जाए। आप एक बार वीडियो के एंड में ये देख लेते हैं कि अगर लेट पेमेंट की जाए तो कितनी फीस बैंक हमारे ऊपर इंपोज करता है। लेट पेमेंट करने पर बैंक ये बोलता है कि अगर आपकी पेंडिंग अमाउंट सौ रुपए से लेकर पांच सौ रुपए के बीच में, तो इस केस में इंटरेस्ट के साथ साथ मैं आपके ऊपर सौ रुपए की लेट पेमेंट फीस भी लगाऊंगा। अगर आपकी पेंडिंग अमाउंट पांच सौ रुपए से पांच हजार रुपए के बीच में, तो इस केस में पांच सौ रुपए की लेट पेमेंट फीस लगेगी। अगर आपकी पेंडिंग अमाउंट पांच हजार रुपए से लेकर दस हजार रुपए के बीच में है, तो इस केस में आपके ऊपर साढ़े सात सौ रुपए की फीस लगेगी। अगर पेंडिंग अमाउंट दस हजार से पच्चीस हजार रुपए के बीच में, तो इस केस में नौ सौ रुपए की फीस लगेगी। और अगर पेंडिंग अमाउंट पच्चीस हजार रुपए से लेकर पचास हजार रुपए के बीच में, तो इस केस में एक हजार रुपए की फीस लगेगी। और अगर आपकी पेंडिंग अमाउंट पचास हजार रुपए से ज्यादा है, तो इस केस में ICICI bank आपके ऊपर बारह सौ रुपए की लेट पेमेंट फीस इंपोज करते हैं। आप एक बार हम वीडियो के एंड में ये देख लेते हैं कि कैसे हम इस credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब ICICI bank credit card apply करने का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जैसे ही उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके आगे दिखाई देगा। अब यहां पर सबसे पहले आपको अप्लाई now के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके आगे दिखाई देगा। यहां पर सबसे पहले आपको अपना फुल नेम एंटर करना है, फिर आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है, उसके बाद आपको अपने शहर का नाम सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको अपने पैन कार्ड का नंबर एंटर करना है और उसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये आपसे आपका एम्प्लॉयमेंट टाइप पूछ रहा है। अगर आप कहीं पर जॉब करते हो तो आपको सैलरीड का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। नीचे आपको अपनी मंथली सैलरी सेलेक्ट करनी है कि आप महीने में कितना पैसा कमाते हो। उसके बाद नीचे आपको अपनी कंपनी का नाम एंटर करना है। और अगर आप अपना खुद का बिजनेस करते हो तो आपको सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। नीचे आपको सेलेक्ट करना है कि आपका टोटल टर्नओवर कितना है। टर्नओवर सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको येस के ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और एट the end नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब क्योंकि मैं जिसके लिए credit card अप्लाई कर रहा हूं वो सैलरीड क्लास है, तो यहां पर मैंने सैलरीड का ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया। नीचे उनकी कंपनी का नेम मैं यहां पर एंटर कर देता हूं। यहां पर मंथली सैलरी सेलेक्ट करने के बाद और कंपनी का नाम एंटर करने के बाद नीचे मुझे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर यह आपसे पूछ रहा है कि आपका ICICI bank के साथ क्या रिलेशन है, क्या आपका सैलरी अकाउंट है ICICI bank में, क्या आपका सेविंग अकाउंट है या फिर आपका कोई लोन चल रहा है। अगर आपका कोई भी अकाउंट है तो अकाउंट सेलेक्ट कर लीजिए, अगर कोई भी अकाउंट नहीं है ICICI bank में तो नो अकाउंट आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, सामने गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल फोन पर वेरिफिकेशन के लिए एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी आपको यहां पर एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद नीचे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है, फिर नीचे चेक बॉक्स पर टिक करना है और एट द एंड नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फाइनली यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार का मैसेज दिखाई देगा। आपको इंस्टेंटली icici bank की टीम की तरफ से कॉल आ जाएगा। जो भी डॉक्यूमेंट्स वो आपसे मांगे वो आपको icici bank की टीम को सबमिट करने होंगे। उसके बाद लगभग एक हफ्ते के अंदर आपका credit card डिस्पैच कर दिया जाएगा। दोस्तों अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.